स्लाम अलिकम्, क्या हाल हैं सबका होप सब ठीक होंगे और आ गही है जी आज की रूटीन मेरी कि मैंने क्या क्या किया और क्या क्या बनाया तो अगर आपने मेरा चैनल स्प्स्क्राइब नहीं किया तो फ्लीज स्प्सक्राइब कर दshow लाइक कर दें और अपने फ्रेंट के तो आज जी सुबा नाश्ता किया मैंने चाय और ब्रेड रंडा काम वाली मेरी साड़े छे बज़े आगी थी और नीन भी पूरी नहीं थी रात को दो बज़े सोई थी तो फिर उसके बाद जी मेरी बेटी करने लगई कपड़े प्रेस इस तरह के जी हम तीनों के हैं ट्रेस लेकिन मैं आज भी नहीं पहन सकी क्योंके जी मैं डिनर त्यार करने चली थी और बच्चों ने पहन लिए खैर जी इन्शाला सुबा मैं पहनूंगी तो मैं अपनी बच्चियों के साथ ये व्लॉग में शेयर करूँ इंशाला इस तरह से जी हमने तीनों ने एक जैसे ड्र बस्टे का था इस तरह से जी मैंने पहन लिया और ये जी काली चूडिया में लेकिया ही थी मजार से और ये आगे जी मेरी नेल पॉलिश और रिंग्स काफी अच्छा सिलाव है जी ये सूट अच्छा लग रहा था थोड़ा सा डिफरेंट डिजाइन था और जी इसकी खैर जी ऑवर ओन ये लुक है जी इस ड्रेस का अच्छा लग रहा था और लेस भी अच्छी लगी थी ऐसा लगी थी जैसे आपने हाथ से कुरेशिये का वो किया होता है रही से करते हैं वैससे लगी थी काफी अच्छी लेस लगी थी खैर जी उसके बाद फिर मैने कुछ बनाईएं टिक टॉक की और उसके पाद अगें जी हमें चलेएं किचन में डिनर त्यार करने और डिनर में बना रही हूं जी आज मैं मतन प्लॉग मैं चावल बहुत कम बनाती हूं लेकिन शुकर अलगा कि जब भी बनाती हूं अच्छे बन जाते हैं अलहम्दिल्ला फिर यह मतन प्लॉग मतन जो आप कह सकते हैं कि अच्छे से उसके साफ किया था और यह जी चावल है यह वह अप्लेट कप लिया जाज जब दालशीन के कशिक लिया दो मोटी लचि लिए छे जो हैं वह नंडेशन पूरा ही लिया है एक टीस्पून जीरा लिया एक टेब़ स्पून जो है वो सूका धनिया लिया और आप कह सकते हैं ये 25 तीस काली हुचे लिया और दो अलाची है लिया इसके बाद जी मैंने सौंक भी एक चमच शामिल की थी वो यहां पर नहीं है लेकिन मैंने यखनी में डाली थी और एक टीस्पून जो है इसमें सौर्ड डालूँ और पानी आपका बोश्च गरज घरनार करने हैं ये 25 रियुक का लियुचल अपर जोहुचल जोहॉचल जोया। और जैसे ही बॉयल आना स्टार्ट हो जब यह जाग जाग आ जाग आ जाए ना आपके पास यह उपर सॉरी ठीक है तो यह निकाल के आप इसको फैंक दें उसकी वज़ए होती है फिर आप फ्लाओं में गोश्ट की स्मेल नहीं आती यह सारा जो है वो बलड़ी उपर आता है यखनी होगी जी हमारी रेडी मटन भी काल गया सब कुछ फिर जी मैंने इसको स्टेन कर लिया मुझे जस्ट इसमें जो है वो मटन चाहिए था और यखनी बाकी मैंने जो है वो फैंक दिया एक मीडियम साइज का प्याज लिया उसको मैंने इस तरह से रिंग्स में काटा है बिलकल भी डार्क ब्राउन नहीं करना लाइट सा ब्राउन क्या यह याई लाइट सा गोल्डन की है और फिर मैं लेसेना दरफ डाल दी है उसको भी एक जो सकनर फ्राई क्या और छो है जो साफ साफा के निकाला थावो डाल दी है और यखनी को सेपरेट ठाख लिए अब जी मतन को जो है ना अपने अच्छे से मसालों के साथ साथ मैं मसाले डालती जाओंगी आपको दिखाती जाओंगी लेकिं मैंने 15 मिनिट थोड़ा थोड़ा पानी डाल के भूना हाफ टी स्पून मैंने को टी भी मिश डाली थी लाल वाली हाफ टी स्पून हल्दी एक टी स्पून जो है नमक डाला था एक टमाटर और गरम मसाला मैंने हाफ टी स्पून डाला था पिर जी मैंने पानी डाल डाल के इसको अच्छे से भूना टोमाटर को बिल्कुल भी यानि इतना जागा मैश नहीं करना लेकिन भूना अच्छे से एक टोमाटर डाला का दही है नहीं था वरना मैं जो हाफ कप जो है वो दही डालती हूँ जो मैंने आपको कप दिखाया है यह अब धाई कप जो है यह नहीं डाल दी और फिर बॉयल आने का वेट किया वेट करने के बाद फिर हम डालेंगे अब चावल जालेंगे और यह देखें जी बॉयल जब स्टार्ट हो चाएगा इस टाम पर फिर आप इसका नमक चेक कर लें म पर इस तरह से बॉयल स्टार्ट हो तो आपने जी बस इसको सीधा गीला कपड़ा किया बगएर जो है वो दम दे देना है इस टाम पर हलका सा हलाएं आपके चावल जो है वो सारे मिक्स हो जाएं मैंने दो बार जस्ट इसको हलाया था यह अफनी में चावल डालने के पार ए एक बार जो दम देने लगी और यह हो गए जी रैडी बिलकुल भी नहीं टूटे चावल इस तरह से जी हो गए है रैडी देख सकते हैं अगर आपका प्यास जो है वो डार्ट ब्राउं हो जाएगा तो आप प्लाव का कलर जो है वो चेंड हो जाएगा यानि कि वो काला काल हो जाएगा तो इतना अच्छा नहीं लगेगा और गरम गरम जी हमने किये सर्ग अलहमदलिल्ला अलहमदलिल्ला सब को बहुत अच्छे लगे और मजगी भी बहुत बने जो कुरबानी की इस तरह के गोश्ट होता है और चीज़ें जो बनाते हैं वो अल्ला की तरफ सी यखनी त्यार हुई और मैं स्टार्ट में ही इनको जो है वो पानी में डिप करके रख दिया था जब चावल बने हो तो टाइयर कैसे दूर रह सकता है यह देखें जी टाइगर आगया मेरे पास कि मुझे भी चावल दे तो ही यह देखें खाया जी इनको हमने फिर खाना न डाला बाहिर और फिर जी हमने खाई आइस क्रीम जरूर बताएं जी आज का विलोग कैसा लगा रहा है थैंक यू सो मच पर वाचिंग अगें जी अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं तो सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें और अपने प्रेंट के सच शेयर कर दें